अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपके साथ आयशा और आप देख रहे हैं Khabri Meter. तो दोस्तों, पांच राज्यों के विधानसभा के चुनाव के नतीजे आ चुके हैं। अब ये साफ हो चुका है कि मध्य प्रदेश, Rajasthan, Chhattisgarh, Telangana और मिजोरम में किसकी सरकार बनने जा रही है। आपने इन्हें टीवी पर देख ही लिया होगा। आज मैं आपको ये बताऊंगी कि ये नतीजे इस बार एग्जिट पोल की तरह क्यों निकले। लेकिन आज मैं ये चाहती हूँ कि सबसे पहले आप इन तस्वीरों को देखें और ये समझें कि इन तस्वीरों में जो दिख रहा है वो कांग्रेस की हार और बीजेपी की जीत की वजह क्यों बनता है। क्योंकि ये सिर्फ बीजेपी के नेताओं की मंदिर जाने की तस्वीरें नहीं हैं, बल्कि ये वो संदेश है जो बीजेपी के नेता देश की जनता को देते हैं। ये देश उन्हीं लोगों का है जो मंदिर जाते हैं और इस देश पर राज उन्हीं लोगों का राज रहेगा जो मंदिर जाते हैं। वरना सोचिए, इस देश में करीब 30 करोड़ मुसलमान हैं और इन 30 करोड़ मुसलमानों के करीब 3000 नेता होंगे ही। लेकिन आज जब पांच राज्यों के इलेक्शन का रिजल्ट आया तो आपने एक भी तस्वीर ऐसी नहीं देखी होगी जिसमें कोई मुस्लिम नेता रिजल्ट के दिन या फिर अपने इलेक्शन के कैंपेन के दौरान वो मस्जिद गया हो। हकीकत तो यह है कि आज का मुसलमान, ख़ास तौर पर मुस्लिम नेता, इतना डरपोक हो गया है कि वो मस्जिद तो दूर, अपने इलेक्शन कैंपेन में मस्जिद और नमाज का जिक्र तक नहीं करता। यहाँ तक कि असदुद्दीन ओवैसी की भी आपने अभी तक कोई भी तस्वीर ऐसी नहीं देखी होगी कि वो जब चुनाव प्रचार या फिर रिजल्ट के दिन मस्जिद गए हों। और शायद यही वजह है कि उनकी पार्टी अपने ही घर तेलंगाना में चंद सीटों पर सिमट कर रह गई। यहाँ भी मुसलमानों ने ओवैसी की इस पार्टी को एक्सेप्ट नहीं किया, जबकि दूसरी तरफ बीजेपी है जो हर बार और हर बार बार सिर्फ मंदिरों के चक्कर लगाती है, मंदिरों को बनवाती है और अपने वोटर्स को ये संदेश देती है कि वो उन्हीं के जैसी है, उन्हीं के जैसे मंदिर में जाती है और उसे सिर्फ उन्हीं के धर्म की परवाह है। मिसाल के तौर पर आप PM Modi को ही ले सकते हैं। वो जिस भी राज्य में चुनाव प्रचार के लिए जाते हैं वहाँ वो सबसे पहले मंदिरों में जाते हैं और अपनी चुनावी रैलियों में वो भी यही बताते हैं कि उन्हें हिंदुओं के धार्मिक स्थलों और धर्म की कितनी परवाह है। जैसे वो जब राजस्थान जाते हैं वो कन्हैया लाल का जिक्र ज़रूर करते हैं और राजस्थान के लोगों को ये बताते हैं कि अगर उन्होंने कांग्रेस को वोट दिया तो फिर उनका हाल भी कन्हैया लाल की तरह ही हो सकता है। खुद बीजेपी ने अपनी कैंपेनिंग के दौरान ये कहा था कि जिस तरह से कन्हैया लाल का सिर कलम किया गया था, ठीक उसी तरह से अशोक गहलोत के आने पर उनका सिर कलम होगा। और शायद आज बीजेपी की जीत का सबसे बड़ा और सबसे अहम कारण यही है। बीजेपी ने इस देश की मेजोरिटी को यकीन दिला दिया है कि उनके लिए धर्म कितना महत्वपूर्ण है। और आज आपको खुशबू पांडे नाम की इस महिला को भी देखना और ज़रूर सुनना चाहिए, क्योंकि जितने भी पढ़े लिखे मुस्लिम हैं जो सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं वो इसकी गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये औरत मुसलमानों की दुश्मन है।
दरअसल ये खुशबू पांडे बिहार की रहने वाली है। इसने कुछ दिनों पहले एक बयान दिया था जिसमें इसने हिंदुओं से ये कहा था कि उन्होंने मुसलमानों की मस्जिदों को ठीक वैसे ही तोड़ना चाहिए जैसे इजराइल तोड़ रहा है। ये अपने देश के हिंदुओं को ये बता रही है कि जैसे इजराइल ने फिलिस्तीन की एक हज़ार से ज़्यादा मस्जिदों को तोड़ दिया, उनका वजूद मिटा दिया, ठीक वैसे ही देश के हिंदुओं को भी मुसलमानों के साथ ऐसा ही करना चाहिए। और सिर्फ यही नहीं, ये औरत हिंदुओं को मुसलमानों के खिलाफ हथियार उठाने की बात भी कर रही है। अब सवाल यहाँ ये है कि ये ऐसा क्यों कर रही है और क्या इस तरह के भड़काऊ बयान देने के लिए इस पर कोई एक्शन नहीं होना चाहिए? तो फिर इसका जवाब है कि ये बहुत सारे मुसलमानों ने बिहार पुलिस से लेकर नीतीश और तेजस्वी यादव को इसके बारे में बता दिया है। लेकिन 3 दिसंबर की दोपहर तक ऐसी कोई खबर नहीं थी कि बिहार पुलिस या फिर प्रशासन ने इसके खिलाफ कोई एक्शन लिया हो। खैर, बिहार पुलिस चाहे तो बेंगलोर पुलिस से कुछ सीख सकती है, क्योंकि बेंगलोर पुलिस एक्शन लेने में बहुत तेज़ है। दरअसल कल इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच 2020 मैच खेला जा रहा था। इस मैच की लाइव स्क्रीनिंग कुछ लोग देख रहे थे, जिसमें दो लोगों ने मैच के दौरान पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए, जिसकी शिकायत विनोद नाम के एक शख्स ने कर दी और पुलिस ने इसकी शिकायत पर फौरन एक्शन लिया और पाकिस्तान के समर्थन में नारे लगाने वाले मुस्लिम लोगों को गिरफ्तार कर लिया। मैं ये नहीं कहती हूँ कि पाकिस्तान के समर्थन में नारे लगाने वाले लोगों को गिरफ्तार नहीं किया जाना चाहिए, बल्कि मेरा सवाल पुलिस की सख्ती पर है। जिस तरह से पुलिस ने एक्शन दिखाया, सिर्फ एक शिकायत पर बेंगलोर में दो मुस्लिम लड़कों को फौरन गिरफ्तार कर लिया, क्या उसी तरह बिहार पुलिस मुस्तैदी नहीं दिखा सकती? क्या वो भड़काऊ भाषण देने वाली खुशबू पांडे को गिरफ्तार नहीं कर सकती, जो सरेआम मुसलमानों के खिलाफ हथियार उठाने और उनकी मस्जिदों को तोड़ने की बात कर रही है? खैर दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और अब आपको फिलिस्तीन के शहर गाजा लेकर चलते हैं, जहां पर इजराइल ने गाजा पर फिर से बम बरसाने शुरू कर दिए हैं। इजराइल लगातार गाजा के रिहायशी इलाकों और रिफ्यूजी कैंप्स पर बम बरसा रहा है। जैसे ही इजराइल और हमास के बीच युद्ध विराम का समझौता हुआ, इजराइल ने गाजा पर बमबारी शुरू कर दी और अब इजराइल का प्रधानमंत्री नेतन्याहू ये कह रहा है कि वो गाजा पर तब तक बमबारी करता रहेगा जब तक वो हमास का खात्मा नहीं कर देता। और इस हमास के खात्मे में फिर चाहे पूरा फिलिस्तीन मलबे में ढेर क्यों ना हो जाए और वहाँ लाशों का ढेर क्यों ना लग जाए। और दूसरी तरफ हमास है जो पिछले दिनों इजराइल के नागरिकों को दुल्हन की तरह विदा कर रहा था और दुनिया को ये दिखा रहा था कि बेशक उसने इजराइल के नागरिकों को किडनैप किया था, लेकिन उनके साथ उनका बर्ताव लेकिन उसका बर्ताव उनके साथ शानदार है और इंसानियत वाला है। लेकिन हमास ये भूल गया कि वो कितनी भी इंसानियत उसके नागरिकों को दिखा ले, उसके लिए वो कल भी दुश्मन था और आज भी दुश्मन ही है और वो ऐसे आतंकवादी ही मानता है।
खैर, आगे बढ़ते हैं और आपको एक ऐसी मॉडल से मिलवाते हैं जो महीने के 9 लाख रुपए कमा रही है, लेकिन वो इंसान नहीं है। जी हाँ, जिन तस्वीरों को आप देख रहे हैं ये वो उसी मॉडल की हैं। दरअसल ये मॉडल एक एआई जनरेटेड मॉडल है, यानी ऐसी मॉडल जिसे सिर्फ देखा जा सकता है लेकिन छुआ नहीं जा सकता। चलिए आपको आसान शब्दों में समझाती हूँ। बस आप ऐसे समझ लीजिए, जब आप टीवी देखते हैं तो टीवी में दिखने वाले लोग आपको नज़र तो आते हैं लेकिन उन्हें आप छू नहीं सकते। ऐसे ही लोपेज नाम की ये मॉडल है। एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि आने वाले टाइम में एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ही है, जहां की दुनिया देखने में तो रियल लगेगी लेकिन असल में वो एक ख्वाब की तरह होगी जिसे सिर्फ देखा जा सकता है। इस लोपेज नाम की मॉडल ने इंस्टाग्राम पर अपने इतने फ़ोटो डाल रखे हैं और हज़ारों लाखों लोग इसे फॉलो कर रहे हैं, लेकिन ये मॉडल सिर्फ एक ख्वाब है जो आपको ऑटोग्राफ भी नहीं दे सकती। खैर, कई बार तो मुझे हैरानी होती है कि लोग वर्चुअली दुनिया में किस कदर खो चुके हैं, वो एक ख्वाब को भी अपना समझकर उसे फॉलो कर रहे हैं। खैर, आगे बढ़ते हैं और अब आपको यूपी के गाजियाबाद लेकर चलते हैं, जहां यूपी की एटीएस यानी एंटी टेररिस्ट स्क्वाड ने कुछ मुस्लिम लड़कों को पकड़ा है जो फर्जी सर्टिफिकेट बनाते थे। जिन लोगों को आप देख रहे हैं ये वही लोग हैं। इनके नाम मोहम्मद जुबैर, मोहम्मद साहिल और रियाज है। ये एक गिरोह के तौर पर काम करते थे जो लोगों को कोविड वैक्सीन के फर्जी सर्टिफिकेट, जन्म और मृत्यु सर्टिफिकेट बनाकर देते थे। इसमें मोहम्मद जुबैर नाम के एक शख्स के चेहरे पर दाढ़ी भी है। सोचिए इससे क्या संदेश जाता है। जो देश की मेजोरिटी पहले ही दाढ़ी वाले मुसलमानों से नफरत करती है, वो अब दाढ़ी रखकर इस तरह का फर्जीवाड़ा करने वाले लोगों को क्या समझेगी। खैर, आज इस तरह के मुसलमानों के लिए मैं ये चाहती हूँ कि वो तमिलनाडु के शहर कल्यापट्टनम को देखें और इससे नसीहत हासिल करें। और सिर्फ यही लोग नहीं बल्कि दुनिया के हर मुसलमान को इस शहर में रहने वाले मुसलमानों से नसीहत हासिल करनी चाहिए। इस शहर के बारे में ये कहा जाता है कि यहाँ आबादी करीब पचास हज़ार की है, लेकिन इस शहर में कोई पुलिस स्टेशन नहीं है, कोई सिनेमा घर नहीं है। यहाँ के लोग इतने शरीफ हैं कि उनके बीच लड़ाई झगड़ा कभी नहीं होता। यहाँ अपराध यानी क्राइम ज़ीरो परसेंट है। सोचिए इस शहर के अखलाक कैसे होंगे, इस शहर के लोग कितने ईमानदार होंगे। इस शहर के लोग अपनी दुकानों में ताले नहीं डालते, इस शहर के लोग अपने घर की तिजोरियां बंद नहीं करते। इस शहर में कोई मनचला नहीं है। इस शहर में लड़की ऐसा महसूस करती है जैसे वो अपने घर में अपने भाई और अपने बाप के सामने करती है। काश इस शहर के मुसलमान की तरह पूरी दुनिया का मुसलमान हो जाए। और सबसे आखिर में आपको मशहूर वैज्ञानिक आइंस्टाइन के बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ।
आखिर मैं आपको मशहूर वैज्ञानिक आइंस्टाइन के बारे में कुछ फैक्ट्स बताती हूँ। दरअसल हमें बचपन से ये बताया गया है कि जो सोवत है वो खोवत है और जो जागत है वो पावत है। लेकिन आइंस्टाइन खूब सोते थे और जी भर के सोते थे और आइंस्टाइन ने क्या खोया और क्या पाया है, यकीनन ये बात मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, मैं इतना ज़रूर बता सकती हूँ कि आइंस्टाइन रोज़ाना 10 घंटे की नींद लेते थे। वो हर रोज़ 10 घंटे की नींद के अलावा पावर नैप भी लेते थे, यानी वो नींद जो दिन के वक्त काम करते करते या फिर बैठे बैठे ली जा सकती है, जिसके बारे में ये कहा जाता है कि पावर नैप इंसान के लिए बेहद ज़रूरी है और ये किसी भी इंसान को रिफ़्रेश कर देती है। तो फिर आपकी ज़िंदगी में कुछ भी हो जाए, लेकिन अगर आपको स्वस्थ और सुकून से रहना है तो फिर अपनी नींद से कभी समझौता या फिर खिलवाड़ मत कीजिए। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आप भी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं और अगर अब तक आपने Khabri Meter को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। शुक्रिया।